Hello guys, welcome to EDUANKURAN. मैं हूं आपका दोस्त अश्विनी कुमार। आज का वीडियो झारखंड की नदियों से संबंधित क्विज का सेट टू है। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। उत्तरी कोयल किसकी सहायक नदी है? आपके ऑप्शंस हैं दामोदर, सोन, अजय या फिर स्वर्ण रेखा। इसका सही जवाब हो जाएगा सोन नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। उत्तरी कोयल नदी कहाँ से निकलती है? आपके ऑप्शंस हैं रांची का पठार, हजारीबाग का पठार, पारसनाथ की पहाड़ी, अमरकंटक की पहाड़ी। इसका सही जवाब हो जाएगा रांची का पठार। आइए इसकी कुछ डिटेल्स को देखते हैं। उत्तरी कोयल नदी जो है वो रांची का पठार से निकलकर लातेहार से होते हुए सोन नदी में मिल जाती है। यानी कि इसका जो उद्गम है वो रांची का पठार से होता है और ये सोन नदी में मिल जाती है। ठीक है, इसकी लंबाई क्या है? इसकी लंबाई है 360 किलोमीटर। ये मुहाना कहाँ पे बना रही है, मतलब कि कहाँ पर जाकर मिल रही है, तो वो सोन नदी में है। इसकी सहायक नदियाँ औरंगा और अमानत हैं। ठीक है, तो ये है उत्तरी कोयल नदी के कुछ डिटेल्स। ये है झारखंड का मैप। ऊपर में आप देख रहे हैं झारखंड के उत्तर में बिहार है, इसके पूर्व में वेस्ट बंगाल है, इसके दक्षिण में उड़ीसा है, इसके वेस्ट में छत्तीसगढ़ है और यहाँ पर छोटा सा पोर्शन जो है ये इलाका यूपी का है। ठीक है, आप देख रहे हैं उत्तरी कोयल नदी जो है वो गुमला जिले के पास से निकलती है और लातेहार और पलामू से होते हुए ये सोन नदी में जाकर मिल जा रही है। ठीक है, तो ये इसके विजुअल्स हैं। उत्तरी कोयल नदी गुमला जिला के पास से निकल रही है और लातेहार पलामू होते हुए सोन नदी में जाकर मिल जाती है। तो यह है उत्तरी कोयल नदी के डिटेल्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। औरंगा नदी किस जिले से निकलती है? आपके ऑप्शन है लोहरदगा, लातेहार, गुमला या फिर दुमका। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लोहरदगा। आइए इसके कुछ विजुअल्स को देख लिया जाए। ये झारखंड का मैप है और ये देखिए यहाँ पर उत्तरी कोयल नदी बह रही है और जो कि गुमला से निकलती है और पलामू होते हुए सोन नदी में जाकर मिल जाती है। ये हमने पिछले प्रश्न में देखा। आइए यहाँ पर देख रहे हैं ये एक और नदी है जो कि औरंगा नदी है, जो कि लोहरदगा जिले से निकलती है और पलामू जिले में जाकर उत्तरी कोयल नदी से मिल जाती है। तो ये है औरंगा नदी की डिटेल्स। उत्तरी कोयल नदी की जो सहायक नदियां हैं औरंगा और अमानत। तो औरंगा नदी कहाँ से निकलती है? लोहरदगा से निकलती है। ठीक है, तो औरंगा नदी के ये डिटेल्स थे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अमानत नदी किस जिला से निकलती है? आपके ऑप्शंस हैं हजारीबाग, लातेहार, गुमला या फिर दुमका। इसका करेक्ट आंसर होगा हजारीबाग।
इसके विजुअल्स कुछ इस तरह से हैं। ये झारखंड का मैप यहाँ पर देख रहे हैं आप, ये उत्तरी कोयल नदी बह रही है जो कि गुमला से निकलते निकलकर पलामू जिले से बहती हुई सोन नदी में जाकर मिल जा रही है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं एक और नदी है जो कि अमानत नदी है, जो हजारीबाग जिले से निकलती है और पलामू में जाकर, पलामू जिले में जाकर उत्तरी कोयल नदी से मिल जाती है। तो उत्तरी कोयल नदी की दो प्रमुख सहायक नदियां हैं, एक है औरंगा जो पिछले प्रश्न में हमने देखा जो लोहरदगा जिले से निकलती है, और दूसरी है अमानत जो कि हजारीबाग जिले से निकलती है और पलामू जिले में जाकर उत्तरी कोयल नदी में मिल जाती है। तो ये थे अमानत नदी के डिटेल्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दक्षिण कोयल नदी कहाँ से निकलती है? आपके ऑप्शंस हैं नगड़ी रांची, बरही हजारीबाग, बरवाडीह लातेहार या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नगड़ी रांची। आइए इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। रांची के निकट नगड़ी गांव की पहाड़ी से पश्चिम में बहती हुई लोहरदगा पहुंचती है। ठीक है, दक्षिणी कोयल नदी, दक्षिण कोयल नदी रांची के निकट नगड़ी गांव की पहाड़ी से निकलती है और पहले लोहरदगा जिले पहुंचती है, फिर गुमला जिले से होकर सिंहभूम के रास्ते अंत में गंगापुर उड़ीसा के पास शंख नदी में जाकर मिल जाती है। आप देख रहे हैं शंख नदी में जाकर दक्षिणी कोयल नदी मिल जाती है। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट नदी है क्योंकि इसमें कोयल कारो परियोजना, कोयल कारो परियोजना का निर्माण इसी नदी पर किया जाता है। अभी कोयल कारो परियोजना कुछ चर्चा में भी रहा है, इसलिए आप इस परियोजना के बारे में भी कुछ जानकारी ले लीजिएगा। अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। कोयल नदी और शंख नदी मिलकर, कोयल नदी और शंख नदी के मिलने पर ही ब्राह्मणी नदी का निर्माण होता है। आप यहाँ पर जो देख रहे हैं ब्राह्मणी नदी, तो ब्राह्मणी नदी का निर्माण कैसे हो रहा है? कोयल नदी और शंख नदी का मिलने से ब्राह्मणी नदी का निर्माण होता है। अच्छा, दक्षिण कोयल नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कारो नदी है। इसकी लंबाई कितनी है? तो दो सौ पचासी किलोमीटर है। इसका मुहाना कहाँ है? तो शंख नदी में है। इसकी सहायक नदियाँ क्या क्या हैं? उत्तरी, उत्तरी कारो, दक्षिणी कारो और कोयना नदी। तो ये थे दक्षिण कोयल नदी के डिटेल्स। आइए कुछ विजुअल्स देखते हैं। यह है झारखंड का मैप। यहाँ पर आप देख रहे हैं दक्षिणी कोयल नदी जो है वो इस तरह से रांची से प्रवाहित हो रही है। वो लोहरदगा जिले और गुमले से होते हुए ये उड़ीसा में प्रवेश करती है, यानी कि ये दो राज्यों से होकर बहती है, एक झारखंड, दूसरा है उड़ीसा। ठीक है, तो ये थे दक्षिण कोयल नदी के कुछ डिटेल्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दक्षिण कोयल नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? ऑप्शंस हैं बराकर, रारू, संजय या फिर कारो। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कारो नदी।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। शंख नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? गुमला, रांची, धनबाद या फिर गोड्डा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गुमला। आइए इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। शंख नदी जो है उसका उद्गम गुमला के लुपुंगपाट लुपुंगपाट गांव में होता है और इसका अपवाह क्षेत्र तीन राज्यों से होकर यह गुजरती है। एक है झारखंड, दूसरा है छत्तीसगढ़ और तीसरा है उड़ीसा। इसका मुहाना कहाँ बनता है? तो शंख नदी का मुहाना दक्षिण कोयल नदी पे बनता है। और शंख नदी की लंबाई क्या है? ये 240 किलोमीटर है। और इसकी सहायक नदियां कौन कौन सी हैं? तो चिर्रा, लावा, कोक, केदार इसके सहायक नदियां हैं। अच्छा, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है कि शंख नदी पर सदनी घाघ जलप्रपात का निर्माण होता है। शंख नदी पर सदनी घाघ जलप्रपात का निर्माण होता है। ऐसे जलप्रपात पर मैं एक सेपरेट वीडियो लेकर आऊँगा। तो यहाँ पर आपको ये जान लेना है कि शंख नदी पर सदनी घाघ नाम का जलप्रपात का निर्माण होता है, वाटरफॉल का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, आइए इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। ये है झारखंड का मैप। आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ये शंख नदी है जो कि गुमला जिले, झारखंड के जिला गुमला से ये निकलती हुई एक टर्न लेते हुए छत्तीसगढ़ में प्रवेश करती है। वहाँ कुछ दूरी तक ये प्रवाहित होती है, फिर सिमडेगा जिला से होते हुए उड़ीसा में प्रवाहित हो जाती है। ठीक है, तो ये थे शंख नदी के कुछ डिटेल्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चिर्रा, लावा, केदार, कोक किसकी सहायक नदियां हैं? ऑप्शन है शंख नदी, दक्षिण कोयल नदी, अजय नदी, मयूराक्षी नदी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा शंख नदी। नेक्स्ट, शंख एवं दक्षिण कोयल नदी कहाँ एक दूसरे से मिलती हैं? आपके ऑप्शन है बिहार, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल या फिर छत्तीसगढ़। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उड़ीसा। हम लोगों ने देखा था कि शंख एवं दक्षिण कोयल नदी एक दूसरे से मिलती है उड़ीसा में और एक दूसरे के मिलने पर ब्राह्मणी नदी का निर्माण होता है। आज की वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करता हूं। झारखंड की नदियों से संबंधित जितने भी रिमेनिंग MCQs हैं वो मैं आपको अगले वीडियो में बतलाऊंगा। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।